हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है health care hub चैनल पर। आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि मासिक धर्म के दौरान डाइजेशन में गर्म पानी पीने के किस प्रकार से फ़ायदे होते हैं। लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि मासिक धर्म में गर्म पानी पीने के फ़ायदे डाइजेशन में कैसे होते हैं। अक्सर पीरियड के दौरान पेट दर्द की वजह से महिलाओं में डाइजेशन और कब्ज की भी समस्या हो जाती है। गर्म पानी पीने से पाचन क्रिया को उत्तेजित किया जा सकता है। यह गर्म पानी एक स्नेहक का काम करता है, जो पाचन को बढ़ाने में सहायक होता है। जैसे जैसे गर्म पानी आपके पेट और आंतों से गुजरता है, यह पाचन अंगों को हाइड्रेट करता है। इसके अलावा यह पाचन के दौरान निकलने वाली विषाक्तता को भी प्रभावी रूप से प्रभावी रूप से दूर कर सकता है। डाइजेशन से जुड़ी परेशानियों में गर्म पानी बहुत फ़ायदेमंद है। ये मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाता है, शरीर में जाकर हानिकारक बैक्टीरिया को खात्मा करता है। गर्म पानी पाचन की क्रिया को मजबूत करता है। इस वजह से पेट की सफाई सही तरीके से होने लगती है। इससे कब्ज से बहुत राहत मिलती है और पाचन सही होने से बहुत सी तकलीफ़ें खुद ब खुद दूर हो जाती हैं। पीरियड के दौरान दिन भर हल्का गर्म पानी पीने से आपका पेट साफ रहता है और मल त्याग में भी समस्या नहीं होती। इससे अपच और एसिडिटी की दिक्कत नहीं होती। साथ ही खाना खाने के बाद गर्म पानी पीने से कब्ज की दिक्कत नहीं होती। पेट में ऐंठन और दर्द की परेशानी भी कम हो जाती है। गर्म पानी पीने से पाचन शक्ति बढ़ती है। इससे शरीर में मौजूद गंदगी मल के माध्यम से बाहर निकल जाती है। और साथ ही गर्म पानी स्किन के ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा कर सकता है और कील मुहासों को दूर करने में भी मददगार साबित हो जाता है।